कि देखिए कि हम गनीत में आपको कल के कलास में चौंथा भाग में चार भाग तक हम आपको कंप्लीट करा चुके थे वस्तविक संख्या का हम आपको करा रहे हैं तो इसमें प्रशना वाले एक एक हम बताए हुए थे तिसरा सवाल के चार गुसाल हम आपको बता दिए तो चार गुस्वाल पाचमा स्वाल में था 402 बावन और बारा पांसुच्वाइटर का लगरीज्म के द्वारा से मौसर निकाले तो इस प्रकार से हम आपको मौसर निकाल दिये यहां पे देख लिजीगा चाली से लिए लगा तो बारा एक मौसर हुआ है इसको बैठा दिये हैं लोगरीज्म से देखें जितना बार ऐसे हुआ है न उतना बार भाग हुआ उतना इस्तिति हुआ एक दू तीन चार पांक छे साथ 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 इस प्रकार से आप इसको नोट कर लिजेगा अगला स्वाल देखते हैं क्या है हुआ है दिएर अगर्शल क्या है तीन का पांच तक बताए से चटाने वसल कहाता हैं आपको कहता है आपको कहता है ब्यालीस और चार सब पच्पन का वही अल्गरीज्म से मौसर्सक्षा तो अग्याद करना है तो फेया लिस से हम भाग देंगे 400 पश्पन में तो ब्यालीस से तो चार में लगाए गाना अब पूरा में ही लगा एक भाग दिए पहले एक मरतबहए ब्याले स्लेया इसमें यह मरतबी सफिर जीरो मरतबह यह जीर जीरोग फैन्ट इस आप देस्वांटुच एप यह 15 में एक मरतभे पैंटेस बचिया साथ आप साथ से भाग रिज का र core algorithm ofirement having yeah email algorithm आजा लो यद्म अब daytime कितना अब भाग वा एक दू.. टीन वारत हुआ थी पहले पहला स्थिप्पला इस्थिति क्या होता ए बराबर बी क्यू पलस आर एक आमान is पहला ईस्थिति में 400 पच्पन आध बी कमान है बी 40 गुने इस कमांब द मैं धूस पहंतीश रस्थेटी गूसरा गूसरा कि एक इस्थिती यह पे लिखे देंगे क्या हुताई सुत्र एब आबर डी कूफ्ल सार ये वानद डूसरा इसके मिकां बया जी बराबर पैंटीश गुने एक फुलसद साप तिस्रा स्थिटी है तिस्र बराबर 7 गूने 5 प्लस जीरू इसलिए आपको मौसर यहाँ पहो गया साथ आगर यह आपको समझ में यह आता है हुआ यह समझमें इस से देखें पांचमा भाग है तिसरा भाग जितना यदि आप बीच से करते हैं यह बीच बहुत पांच भाग देखें तो फिर आपको कैसी भी चीज को सुरूर से किज़या उसके बाद नहीं समझ में आगा पांचमा भाग है यह वीडियो जो है आपका पांचमा भाग है इसे पहले और चार भाग है तो चार भाग पहले आप देखिए उसके बाद नहीं समझ में आया तो फिर आप कहिए वह आपको पुरा समझ में आ जाए उसके बाद अगरा स्वालें बढ़ते हैं यह हो गया और सो दीखिए अब यह सवाल देखते हैं का तक दिखाएं कि एक धहनात्मक विशंप्रनाग्ग 4 और कि वूंषे चाहरे कि प्लस्तिन का होता है फिर दिखायां कि धनात्मप विसंपॉर्णांग प्लस एक हो रॉपका दिखायं तनर को सब्सकोर रस्ती रूप का होता है यह बाद में फिर के बाद यह बाद में करेंगे पहली यह देख लिजाब को सवाल इतना ही तक रहेगा यह पूरा नहीं रहेगा आपको बोड एक जाम दिजेगा तो फिर से यह पूरा यहां तक नहीं रहेगा आपको इतना ही तक रहेगा इसके बाद यह दूसरा सवाल रहेगा यह अगला सवाल दूसरा सवाल रहेगा लेकिन इसी में दे दिया है तो हम दोनों देख लेते हैं आ आप इतना ध्यान किजे कि एक धनात्मक विसम पुरणांघ 4Q पलस 1,4Q पलस 3 की रूप का होता है, ये कोई जरूरी नहीं है कि 4Q पलस एक ही देगा, कुछ भी दे सकता है, विसम पुरणांघ है न तो 4q पलस 1, 4Q पलस 3, ये विसम है न, चो क्यू पलस एक, चो क्यू पलस तीन, चो क्यू पलस पांच भी दे सकता है दू क्यू पलस एक भी दे सकता है तीन क्यू पलस एक भी दे सकता है विसम पुरनांक अगर विसम पुरनांक नहीं कहेगा सिर्फ कहेगा धनात्मक पुछता है आपको तीन बात धनात्मक भी सम पुर्णांग पुछ दे या सम पुर्णांग पुछ दे या धन पुर्णांग पुछ दे धन पुर्णांग पुछेगा तब यहां पे क्यू जो है बी का गुनांग होता है यानि बी का मान चार तो आर के जीरो बाला दू बाला रहेगा बिसम में पुछेगा तर बिसम बाला रहेगा तो अभी बिसम का रहा है तो हम बिसम बाला को लेके चलते हैं देखिए बनाएंगे कैसे यह सवाल है चार के पहला पहला हल लिखे देते हैं यहां पर अब देखिए यहां चार क्यू है ना च्छ क्चूर्ण रहे अंटेंगे रहें कुछ भी रहें के लैल्ती क्यूं कुछ भी रहेगा इसके साथ में कि वह ब्राबर4 अगर चो रहेजा तो बीक अगया शल्क कि नहीं है अगर अगर 3 Q तह B कामान 3, 2 Q तह B कामान 2, समझ रहे बात को, तो यह बात लिखते है, 0 लेश निन R, लेश निन B, यानि R कामान जो है 0 से बारा, R कामान जो है, 0 भी होगा, बराबर है, इसलिए 0 भी होगा, 0 से बारा होगा, 1, 2, 3, B से छोटा, यहाँ पे 4 हैं न तो 3 था, अगर वी का मंने लिछ छार है तो जीरो एक फनू टीन झीरो एक फ्यनू ए चार पांच यह कम तरह था है बी कमान गुडू है थो आटकर वाइं जीरो एक बसे अब आपके के मान कि अनलेगे जाय भी इसी लिए हम हम फी इस संप पॉरिनाग लिख देंगे विसंपूर नंक के लिए जाइब है आर बाराब वि paid और इन देट और बरबला पर हम एक रखेंगे तर शुतर लखेंगे यह बराबर बिक्यू फिलस आएब पर सम्काराइट इसी में से हम भी सम चूंढ लिए यहां सम कहता इसी में से सम जीरो आदू चुन लेते हैं अगर धनपुर्णां कहता तो सब को ले लेते हैं एक भी जीरो भी ऐसा ही है सब कही है जीरो का भी करते हैं एक का भी करते हैं दू का भी करते हैं तीन का भी करते हैं धनपुर्णां कहता तो लेकिन अगर यहां पर भी सम करा तो इसमें से भी सम चुन लिए एक तीन अब एक के लिए कर दिए तीन के लिए कर दिए सम के लिए कहता था सम चुन लेते जीरो तो जीरो के लिए कर देते दू के लिए कर देते बस इतना है इसलिए बिसम पुर्नांग बिसम पुर्नांग सण क्यिन कि पलबस एक यह मोगई कि चेर क्या प्लबस ठीन रूप का होता है है भस यह आपका इतना बन जाएल एतना ही तक है यह यह रहां तक यह इना तक कर दिए कैसे बनाएं आपको सवाल यहां तक है तो यह काम कर देजिए इसको आप स्क्रेंसोट ले लिए इसके आगर बताते हैं आपको अलग रहेगा इसी सवाल में दे दिया है लेकिन आपको बोड़े जाम में अलग पूछा जाएगा यह वाला अलग पूछा जाएगा कता है दिखाये की ध्यनात्मक विसंपुर्णां का वर्ग आठेम पर लस गुरुप का होता है तो हम आपको बता है यह रहा है क्यों हुग हो बी कमान वहीं होगा बी कर दो के आठ तो जीरो लेस्त इन इकलटो आर लीस दिन नी आख को दो जीरो एक डू थी चार पांचे साथ डिया विशंपुर्णां का वर्ग आठेम पर माने बी सम का वर्ग तो बी समस्ट मिसमेंस चुन आ ओगा यह काना ने बी सम तो छुन दीजी विशम पुर्णाग वो अब इसम इसमें क्या क्या है एक तीन पांट साथ तो आर कमान एक रखेंगे शुत्र ए बराबर बीकू पर असार ए बराबर बीक मन कितना आठ क्यू परलस एक एन होगा यह आए अरे आर कमान एक रखे यह अब इस सवाल यहीं पे नहीं plays भुर्ना स्बावान कहता है विशंपुर्णाग का वर्ग कवणत जो भी विशंपुर्णागत आया है एक एक भी आगा तीन भी आगा पात वैसाथ मरत सब का यू आ इस्पी अछरुआ करेंगे किसको दो इसका बरकिजेगा आठिकीव पलस एक का गरवर कीजिए घा तो आठिकीव का वर्ट क्या अच्छों सठ्थ क्यों समय स्क्वाइब इसका आठ्ड-व। उनना स्वोगा क्यू पलाशिक इसको गुंदा कर लिजिए गई इतना एक तो छौन सठय जस्वाइब पलस सूला क्यू eager अब एस्कु possibility अभर देखिए यहाँ पे हम बताते हैं उस या से गुना की एसे कर सकते हैं और्थ क्यू पुलस एक इन टू प्र अगर यहां छोड़ते हैं आप तो बच ज़ाता है की प्लस एक फिर चेख पॉलस एक छोड़ते हैं तो आठ क्यू पर अच्वाट से लिए तक ना चौश अट आठ को एक से गुना कि दिया था आठ क्यू फिर से एक वाट से की यह ता आठ क्यू एक को एक सिव्जाए एक इसका चाहँ सब्सक्राइब इसको यह इसको यह तार देंगे अब देखिए अब इतना अगया अब हमको सवाल कहता आठ एम रूप में लाने के लिए तो आठ एम इसमें से हमको आठ कॉमल लेना है चार एम के रूप में कहा तो चार कॉमल लेना है दू एम के रूप में कहा तो यहां पर दू कॉमल लेना है यानि यहां जितना कहा लाने क इतना ही कवम लिए आपको जहां जाना रहा ऑन जायेगा पीछहां दुसरा यह थे लिए ले तरह कि आमने लिए तो इसमें बाथ कॉम लिये तो इसमें मरतभे एक तो मांल लेंगे जो भी कोश्ट में है उसको M के रूप मिला है तो M मान नहींगे इसलिए इधर आते हैं इसलिए A square बराबर आठेम प्लस एक अतह विशम पुरनांग का वर्ग आठेम प्लस एक रूप का होता है इतने इसके से प्रिंस मार लेता है आपको हो जाएगा इस आगे देखते हैं अगा सवाल क्या काता है देखिया दूसरा दिखाया कि धन पुरनांग का वर्ग चारेम पुलस टींदू या चारेम पुलस तीन गूप का होता है अब देखिए यहाँ पे इसको कि क्या करना है अब यहां पर देखे आप दिखाएं कि धनपुर्णांक धनपुर्णांक का वर्ग चारें पुलस दू या चारें पुलस तीन रूप का नहीं होता है लेकिन होता है किस रूप का चारें और चारें पुलस एक मैंने सवाल कर रहा है यह सवाल रहे हैं मैंने इस प्रेटा है यह मैं फिर भी हल लिखे देंगे भी बराबर के तो जाए चार जीरो लेस दिन आर भी आर कान को तो जीरो एक दू तिन तक भूगा ना इसमें समकता है ने भी समकत याने मतलब सभी में दर्शाना को सबह को तो आर का माना पहले जीरो रख लेते हैं तो यह और चारिक्यू पर्लसप जीरू ये बराबर चारिक कि वह रक आटा है है दोनों त्रप वर्ग कर देंगे कि दोनु तरप वर्ग कि पक्रखण ये का वर्त आ च्वार क्यों का वर्ग कितना होता है तर एक 4 इम के रूप में जाना है तो एस्वेर को मानना क्या है जो भी होता है वही मानते हैं बढ़ाबर चार क्यूए स्कॉर इसलिए एसक्वेर भराबर चार यह पूरा के जगह पर में देदिया अब जीरो का दर्साली अब हम दर्सालेंगे किसको एक पूर डर dentist बराबर एक भीक्व यहनु पर लस आर यह बराबर चारी कुपोलस एक दोनों तरफ वर करें गे अंधिन तरफ वर्ग करने पर एक्यों स्कौर बर स्वाइर चार प्लस एक का स्वायर एक स्कुवएर अइस क्यों स्कूर लइब अब देखिए कोमन कितना लेना इसमें चार तो चार कोमन जीएगा आपको आजाएगा चार चौका सुल्ला चार दूनार्ट फॉलस एक बाचिया एम क्या मान लेना जो कोष्ट मेरा था वहीं मांते हुआ चार की वे स्क्वार प्लस नूटो क्यू इसलिए इस था बराबर इस चार लिख देंगे पूरा के बदला में यह हम अब इसी परकार को भी किजिया नहीं इसके रूपका आएगा तीन को किजिए इसके रूपका आए मतलब कि चारें चारें प्लस एख रूप का है लेकिन चारें प्लस दू और चारें प्लस darum थीन रूप कर नहीं आया इसी परकार हम यहां यहां फिरींट में लिखते हैं यह आप ओप आताहा कि अता धन पुर्नांग का वर्ग पॉर्म्ना का वर्ग पुर्दा'd that प्रपनीच दिलिकना है चारेम या कि आरेम फृप से करूप का हुटा है Hai likin में थारेम पलश दू ताहा लेकिन चारेम पलश दू या चारेम पलस तीन रूप का नहीं होता है इस प्रकार से सवाल आपका हो जाएगा है इसको इसके निश्च पर लिजेगा आप यह इस सवाल हो गया यह तीन हो गया तीन देखिए तीन क्या कहते हैं तीन का हल देखते हैं कि आप तीन नमबर सवाल है तीन नमबर का हल यहां यह वह यह देखिते हैं दूक लिए तीन नमबर दिखाएं कि एक पुरनाइग के वर्ग में चार से भाग दिया जाए यहनिवी कमांड रूटंडर चार होगा वार्ग में इसलिए वर्ग मूल कर देंगे तो बीकमान कितने जाए दू ते-अर कमान क्या हो जागा जीरो लेस्ट दिन और लेस्म इस बीर्गार जीरो एक इन अतः लेट वर्लें देज कि वर्ड गार्ट स्कान चार से भाग से दिया जाये वह गिमीं वर्ड में चार से लेट ने पर जीरो अथवा एक होगा बास मझें चार से भागे जिससे भागे देते वहीं होता है इसलिए बी कमान रूट अंदर चार दी वर्ग में कहता इसलिए अब देखते हैं चार नंबर स्वार सिद्ध करें कोई धन पुर्नांग छो के यहां पे छो के छो के पलस एक छो के पलस या चो के पलस तीन चो के पलस चार चो के प्लस पांच रूप का होता है यह सवाल कहता है उसको क्या करेंगे को है कि देखिए यहां पिर हो क्या है छोट की पवरेश्ब एक कहता है चोट की प्लास टीन गता है चोट के पवलज चार थो को प्लाष पात विवागी का मान कितना होगा है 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 बीक वांच होगा तो जीरु लेस तीन आर लेस तीन बी यानिर का मानिक त्यों गई जीरु एक दू तीन चार पांच छो बहुत यहाद धनपॊरनान कहता है तो क्या संबम चाठंगे नहीं कुंकि सम बीसम कहेंगा तो चाठंगे यह पे हम सब कुदर साइंगे आर बदाबर जीरो और बीकू बराबर क्यू बराबर यहां पर क्यू कमान की रख दीजी से क्यों कमान के क्यक्ति करूप में ना है तो a बराबर bq फल्स आर ये बराबर चो केट प्लस जीरो ये बना पर चो के जी रोका हो गया आर बराबर एक दर्साद दीए बराबर बीक्यू प्लस आर ए बराबर छो के प्लस एक दू का दर्साद दीए ए बराबर बीक्यू प्लस आर ए बराबर छो के प्लस दू अब क्या किजिए तीन का दर्साद दीए कि बराबर बीक्यूपलन साय बराबर डू पबरबर छो बीकमर कhen के आर पान्टीन आरप्राबर चार एबर आवर सोच धोटे पिल चार और है आङ वर आवर पांच तो है सब्सक्राऎर अब्राबर शोटेब प्लस्क चानर की घंप और अद्धन पुरनांग चोके यह चोके पलस एकिया चोके पलस दूर्या चोके पलस तीनिया चोके पलस चार्या चोके पलस पाचरूब का हो झार है है माति इस प्रकार से बांद भूह दिभाय कंट दिखाएं कि दू चार क्यू PS5 मन mmd है लेने के बाद गुणा करने पर उही रूपका होगा मने चार क्यू가요 और प्रइंस करेंगे तब वह रोज एक मन इस को इसी से गुणा करने के बाद यही कोई आएगा सोच सवाल कह रहा है यहां आपको लाना है जो सवाल कहता है सार्थ कि już 1000 कि गुना कर ने कि तो कर देंगे कोई Hasал से हो जाएगा यहां पर हम करते हैं बस्गान नमर के सब्बाइब शब्स को मुना करना कि से चार क्यूव पैलस एक से तो मुना कि चार क्यूव छोरियेगा इसको तो क्या हम करने क्या इस तो चाहरे कुस प्र dengan Ó धी पूर्ले कूसटेचे एक श्रूव ड़िए गना ये पूरा होगा अब देखिए बात यह हैं समझे आपको लाना है चार किया के रूप में तब ववा आपको कॉमन इसी की रूप में लाना है तो कॉमन चार ले लिजेए यहाँ पर क्यूंकि आए चार के रूप में लाना आठा की से ले सकते हैं चाहिए कमन लें इसमें चार्ट का 16 घ्याइड बच गया जो बच गया एम यूट मेन रहता था था यूट में नीज यह फ्रक्म टोप टीच enclosed तह है चारी क्यूब प्लस एक को दो बार गुना करने पर गुना करने पर चारी क्यूब प्लस एक रूप का होता है कि उता है कि नहीं इसे इस परकार से आपका एक इस स्कार कर लेजिगाई इता सी चप्टर पूरा खतम हो गया भाग पांच गनीत का भाग पाउच खतम हो गया अब आज तो नहीं हो पाया खल से आपको बिज्ञान का भीड्यान में देखें जायन आपका anlam上 का बिज्ञान है उस में शुरू में रस्याइन है उसके बात भौत की उसके बाद जिव थ individual है थो जब से पहले हम क्या करेंगे रस्याइन से पहला से स्टार्ट करेंगे कल मैं वीडियो लेकर आऊंगा आपको कल से इसी चैनल पर आपकर करके अच्छे सा त्यारी कर सकते हैं प्रहाई कीज़ सही रहेगा तो प्रशनावली एक यह आपका कंप्लीट हो गया अब एक भी एक भी पटने से पहले कल हम देखेंगे एक बी के जाहिए जाहिए.